हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। हे भगवान, पंकु भैया, ये क्या हो गया आपको? आपके हाथ पर इतनी चोट, आपको बहुत दर्द हो रहा होगा ना? रुकिए, मैं अभी फर्स्ट एड बॉक्स लाती हूँ और साथ ही हल्दी वाला दूध भी लाती हूँ। अरे छोटी, तू चिंता मत कर, मैं बस बाइक चलाते चलाते गिर गया और हल्की सी खरोच आ गई, लेकिन मैं ठीक हूँ छोटी। नायरा और उसका बड़ा भाई पंकज दोनों एक दूसरे को खूब प्यार करते हैं। बचपन में ही उन दोनों के माता-पिता उन दोनों को इस दुनिया में अकेला छोड़कर चले गए। उनका अपने माता-पिता के अलावा इस दुनिया में और कोई भी नहीं था, जिस कारण पंकज ने अपने जीवन की सारी खुशियाँ, पढ़ाई लिखाई सब कुछ त्याग कर बस मेहनत की और एक पिता की तरह अपनी छोटी बहन नायरा को पाला और पोसा। नायरा के साथ उसकी भाभी यानी पंकज की बीवी वंदना और वंदना की माँ कांता भी रहती है। सच में तुम दोनों भाई बहन का अटूट और अनमोल रिश्ता देखकर मुझे बहुत अच्छा लगता है। कभी-कभी ऐसा लगता है कि काश मुझे भी कोई भाई बहन होती। तुम दोनों को किसी की नज़र ना लगे। वंदू, हम दोनों भाई बहन को किसी की भी बुरी नज़र नहीं लग सकती, क्योंकि वो लगने से पहले ही हमारा प्यार उस नज़र की धुलाई कर देगा। <laughs> क्यों छोटी? <laughs> हाँ पंकु भैया, आपने बिल्कुल सही कहा। रक्षाबंधन का पावन पर्व आता है, फिर नायरा पंकज के लिए खाना बनाती है। अरे नायरा बिटिया, मैं तुम्हारी मदद कर देती हूँ, लाओ। नहीं नहीं कांता मौसी, आज मेरे पंकु भैया के लिए मैं खुद अपने हाथों से उनकी सारी मनपसंद चीज़ें बनाऊंगी और ख़ास करके उनकी पसंदीदा नारियल बर्फी। वाह वाह, क्या बात है। नायरा, अगर तुम्हें कोई भी मदद चाहिए तो मुझे या माँ को कह देना, ठीक है? ओके भाभी। फिर नायरा अपने हाथों से पंकज को सारे बनाए हुए पदार्थ खिलाती है।
और उसे राखी बांधकर उसकी आरती उतारती है। भैया लाइए, मेरा तोहफा दीजिए। इस बार मैंने तेरे लिए एक बहुत ही बढ़िया तोहफा लाया है छोटी। वाह, वो क्या है भैया? जल्दी बताओ ना प्लीज़। मेरा तोहफा देखने के लिए मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। छोटी, मैंने तेरे लिए एक बहुत ही बड़े घर का रिश्ता देखा है। लड़का बहुत पढ़ा लिखा है और साथ ही अमीर भी है, और वो है अक्षत सहगल। अक्षत सहगल तो वही है ना, सहगल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के मालिक का बेटा। पिछले हफ्ते ही मैंने अखबार में पढ़ा था, उनके टेक्सटाइल के बिजनेस को पूरे पचास साल पूरे हो चुके हैं। अरे वाह पंकु भैया, क्या सॉलिड तोहफा दिया है आपने मुझे। पंडित जी ने उन लोगों को तेरी तस्वीर दिखाई और उन्हें और अक्षत को तू बहुत पसंद आई छोटी। कल लड़के वाले आ रहे हैं, तैयार रहना सज धज के। फिलहाल के लिए ये शगुन का तोहफा ले और हमेशा खुश रहे मेरी लाडली बहना। Thank you so much Panku भैया, love you. Love you too छोटी। अगले दिन नायरा को देखने के लिए अक्षत और उसके माता-पिता उर्मिला और धनराज सहगल आते हैं और उन्हें नायरा बहुत पसंद आ जाती है। सच में नायरा, तुम बहुत गुणवान हो। आज के ज़माने की लड़कियों में इतना सीधापन और इतने नेक विचार पाना ठीक वैसा ही है जैसे रेगिस्तान में पानी मिल जाना। <laughs> नायरा मेरे अक्षत के लिए यू ओनली बेस्ट और नो वन इज बेस्ट है ना अक्षत लल्ला? हाँ माँ। अरे वाह, तो फिर रिश्ता पक्का हुआ। ये लीजिए, मुंह मीठा कीजिए उर्मिला बहन। वाह, ये स्वीट तो बहुत ही स्वीट है, मुझे ये बहुत नाइस लगा my dear Kanta बहन। नायरा और अक्षत का रिश्ता पक्का हो जाता है और उन दोनों की शादी हो जाती है। विदाई के वक्त पंकज नायरा को गले लगकर खूब रोता है और नायरा के भी आंसू बहने लगते हैं। अपना ध्यान रखना छोटी, टाइम पर उठना, खाना खाना और हाँ, सबके साथ सबके साथ प्यार से रहना। और कुछ भी लगे तो तेरा ये पंखू भैया हमेशा हर घड़ी में तेरे लिए हाजिर है। तुझे बचपन से ही अपने जिगर के टुकड़े की तरह पाला है, आज तू जा रही है। भैया, मैं आपको, भाभी को, कांता मौसी और इस घर को बहुत मिस करूंगी।
आपकी छोटी और उसके पंकु भैया को कोई अलग नहीं कर सकता। हम दूर रहकर भी हमेशा साथ रहेंगे। बाय भैया, अपना ख्याल रखना। पंकज अपनी बहन को विदा करता है। अमीर ससुराल में जाने के बाद नायरा बहुत खुश हो जाती है। अपना कमरा देखकर तो उसकी आंखें फटी की फटी ही रह जाती है। अरे वाह, ये रूम तो किसी फाइव स्टार होटल की तरह लग रहा है। हाय, मैं मर जावा गुड़ खा के। ये तो एकदम झकास है। अब ये रूम मेरा नहीं, हमारा है। अब इस पर ही क्या, पूरे घर पर और मेरे दिल पर सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा ही हक है। अब तुम इस घर की मालकिन हो। ओ how sweet Akshat, I love you. I love you too Naira. दोनों के रोमांटिक मोमेंट को बिखरते हुए वहां पर अचानक से उर्मिला टपक जाती है। सारी सारी बहू और लला, लेकिन मैं यहाँ पर मेरी नई डॉटर इन लॉ को ये शगुन का कंगन और चाबी का छल्ला गिव करने आई थी। कोई बात नहीं माँ जी, आइए ना प्लीज। ये ले बहू, ये शगुन के कंगन हमारे खानदानी कंगन है, मेरी मदर इन लॉ ने मुझे दिए थे और अब मैं तुझे दे रही हूँ। और फ्यूचर में जाके तुम ये अपनी डॉटर इन लॉ को देना, है ना? <laughs> हे हे हे। यस माँ जी, थैंक यू सो मच। और ये चाबी का छल्ला, अब तो इस हाउस की बहू है और इस घर की आल जिम्मेदारियां, सब कुछ, एवरीथिंग तेरे कंधे पे आ चुका है। इसीलिए बेस्ट ऑफ ऑल, मेरा मतलब ऑल द बेस्ट। जी माँ जी, थैंक्स अ लॉट। मैं आपसे ये वादा करती हूँ कि मैं सारी जिम्मेदारियाँ अच्छे से निभाऊंगी और मेरे भैया के दिए हुए इस रक्षाबंधन के खूबसूरत तोहफे को मैं बहुत अच्छे से संभालूंगी और किसी को भी कभी दुख नहीं पहुंचाऊंगी। क्या नायरा सच में अपना वादा निभा पाएगी? जानने के लिए हमारा अगला episode देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें।